Hello third class kids. Kids, today we are going to learn Hindi. So take out your Hindi book, okay? Hindi book निकालो अपनी, okay? Page number six, page number six निकालो, ओके? आज हम करेंगे लेसन नंबर वन की, पार्ट नंबर वन की बुक exercise, अभ्यास कार्य, ठीक है? इसके क्वेश्चन आंसर्स मैंने आपको करवाए थे वीडियो में, ठीक है? आज हम करेंगे इसका भाग ख। भाग ख कोष्ठ में दिए गए शब्दों में रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, यानी कि फिलअप्स, ठीक है? यहाँ पे देखो फिलअप्स दिए हैं, कुछ सेंटेंस दिए हुए हैं, उनके हमने यहाँ पे जो है फिलअप्स फिल करने हैं, ठीक है? मैंने किए हैं और आपने करने हैं। वे डैश के दीप नहीं, आपने पोएम पढ़ी थी, वे तारों के दीप नहीं। यहाँ पे ऑप्शंस भी दिए होंगे टू, ठीक है? सितारों और तारों, आप तारों पे टिक करके इसको तारों को फिल करोगे, ठीक है? जिनको है घुल जाने की चाह, जिनको है घुल जाने की चाह, मिल जाने की कि घुल जाने की, ठीक है? घुल जाने आएगा यहाँ पे। उसके बाद है नंबर थर्ड, वह सुने से नयन नहीं, वह सुने से नयन, नयन आएगा यहाँ पे, ठीक है? यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं नयन और नेत्र, आप क्या फिल करोगे? ने, नयन, ठीक है? उसके बाद वह प्राणों की सेज नहीं, प्राणों लिखा हुआ मैंने यहाँ पे, ठीक है? यहाँ पे ऑप्शंस में भी प्राणों की सेज या मृत्यु की सेज, ठीक है? यहाँ पे क्या आएगा? प्राणों की सेज, ठीक है? अब आ जाओ, हम करेंगे भाषा व्याकरण, भाषा व्याकरण, ठीक है, जिसका हम करेंगे पाठ क। पाठ क में क्या है? निम्नलिखित शब्दों से उदाहरण के अनुसार ता प्रत्यय जोड़कर भाववाचक संज्ञाएं बनाएं, ठीक है? आपने ता हर वर्ड के पीछे क्या लगाना है? ता प्रत्यय ये, ठीक है? ता क्या है? प्रत्यय, इसको जोड़कर भाववाचक संज्ञाएं बनानी है, ठीक है? जैसे फर्स्ट में है बुझ, बुझ बुझता, बुझता, ठीक है? घुल, घुलता, घुलता, दीन, दीनता, दीनता, कठोर, कठोरता, कठोरता, ठीक है? सुंदर, सुंदरता, सुंदरता, सरल, सरलता, सरलता, उदार, उदारता, उदारता, पराधीन, पराधीनता, ठीक है? ये क्या है? भाववाचक संज्ञा बन गई है ता प्रत्यय लगाकर, ठीक है? इसका पाठ क है, ख हमने क किया, अब आ जाओ ख पे। निम्नलिखित शब्दों के तीन तीन पर्यायवाची शब्द लिखिए। पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं? कोई भी एक वर्ड है उसके थ्री मीनिंग्स होते हैं, ठीक है? थ्री सिमिलर मीनिंग्स होते हैं। जैसे फूल, पुष्प, फूलों को हम क्या बोलते हैं? पुष्प भी बोलते हैं। कुसुम, सुमन, ठीक है, ये क्या है? फूल, फूलों के पर्यायवाची, ठीक है। मेघ, मेघ, मेघ क्या हो गए? बादल, जलज या जलधर, ठीक है, ये क्या है? इसके पर्यायवाची। आपने भी इसी तरह से लिखने हैं अपने बुक में। नयन, आंख, नेत्र, चक्षु, आंख, नेत्र, चक्षु, ठीक है। उसके बाद आ जाओ सेज। सेज हो गई शैया, पलंग, चारपाई, शैया, पलंग, चारपाई, ओके। अब आ जाओ आप पेज नंबर सेवन पे, ठीक है। पेज नंबर सेवन का हम घ पाठ करेंगे, ठीक है। नीचे दिए गए शब्दों का एक समानार्थक शब्द लिखते हुए अपने बनाए वाक्यों में प्रयोग कीजिए, ठीक है। इसको आपने क्या करना है? वाक्यों में प्रयोग करना है, ठीक है। किसमें प्रयोग करना है? वाक्य में प्रयोग करना है। जैसे फर्स्ट है तारे, तारे, तारे का वाक्य अर्थ क्या है? सितारे, सितारे, ठीक है। रात को, इसका वाक्य आप लिखोगे, रात को आकाश में बहुत से तारे चमकते हैं। कॉपी पे लिखना ही है आपने, ओके। रात को आकाश में बहुत से तारे चमकते हैं। नंबर टू, नीलम, नीलम, इसका अर्थ है महंगा रतन। ये एक स्टोन होता है, महंगा स्टोन होता है, ठीक है, अलग, ठीक है, एक्सपेंसिव होता है, महंगा रतन। नीलम एक बहुत ही महंगा रतन है, नीलम एक बहुत ही महंगा रतन है, ठीक है। मेघ, मेघ, बादल, बादल, आज आकाश में मेघ घिर आए हैं। आज आकाश में क्या हो गया है? मेघ घिर आए हैं, बादल घिर आए हैं, ठीक है। ऋतुराज बसंत, ऋतुराज बसंत, ऋतुराज बसंत के मौसम में चारों तरफ हरियाली होती है। क्या होती है? हरियाली होती है, ठीक है। नयन, नेत्र, रीमा को अपने नयन में काजल लगाना अच्छा लगता है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ नंबर सिक्स, आंसू, आंखों से बहने वाले पानी, ठीक है, आंखों से बहने वाला पानी। राम जी ने जब सीता माता को देखा तो उनकी आंखों में आंसू आ गए, आंसू आ गए, ठीक है। सेज, बिस्तर, बिस्तर, वह प्राणों की सेज नहीं है, यहाँ पीड़ा बेसुध होकर सोती है, ठीक है। पीड़ा क्या बेसुध होकर सोती है, ठीक है, अंडरस्टैंड। अब ये है नंबर अब आ जाओ ड़ पार्ट पे, ठीक है? कविता की कुछ पंक्तियों को नीचे उलट पुलट कर लिखी हुई है, उनको सही क्रम में लिखिए। जैसे देखो जाने जिसने की चाह, क्या आएगा यहाँ पे? देखो, देखी जाने जिसने की चाह, यहाँ पे देखो आप, ठीक है? जिनको है घुल जाने की चाह, ठीक है? जैसे जिनको है घुल जाने की चाह, इसी तरह से यहाँ पे क्या आ जाएगी? देखी जाने जिसने की चाह, जिसने जाने की चाह देखी, ठीक है? जिसने देखी जाने की चाह, घुल जाने जिनको है की चाह, जिनको घुल जाने की चाह, ठीक है? के मेघ वे नीलम नहीं, ये आप अपनी पोएम में से देखकर इनको आप इन लाइनों को क्या करोगे, ठीक क्रम में लिखोगे, ठीक है? ये आपका क्या है, होमवर्क है, ठीक है? मैं वैसे रीड करके बता रही हूँ, आप खुद से करोगे, ठीक है? अपनी कॉपीज पे नोट करोगे इसे। ऋतुराज वह नहीं अनंत, ऋतुराज वह नहीं अनंत, ठीक है? ये फोर लाइंस हैं, ये आपकी पोएम में है, उससे देखकर आप यहाँ पे इसको सही क्रम में अपनी उस पर लिखोगे, कॉपी पे लिखोगे, ठीक है? नेक्स्ट आ जाओ, योग्यता विस्तार, ठीक है? ये वैसे ही रीडिंग के लिए, आपकी नॉलेज के लिए। महादेवी वर्मा हिंदी की कहा की मान जानी मानी कवित्री थी। इन्हें आधुनिक युग की मीरा के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है? अपने शिक्षक से पूछकर हिंदी की चार कवित्रियों के नाम लिखिए, ठीक है? यहाँ पे मैंने लिखे और आपने भी लिखने ये आपकी नॉलेज के लिए। फर्स्ट है सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू, ठीक है? सेकंड है सुभद्रा कुमारी चौहान, सुभद्रा कुमारी चौहान। थर्ड पे है मीराबाई, मीराबाई। और नंबर फोर्थ पे आ जाओ अमृता प्रीतम, अमृता प्रीतम, ठीक है? ये क्या है, आपकी बुक exercise है और आपने इसी तरह से करनी है। इसका जो ड़ पार्ट है ये अपनी आप पोएम से देखकर आप खुद से इसको ठीक करोगे इन लाइंस को। अंडरस्टैंड, समझ में आ गया ना? Okay, thank you.